बोल दीजिए कि मुसलमान बहुत खराब होते हैं, मैं मुसलमानों से नफरत करता हूं, बोल दीजिए,
डिबेट करिए, डिबेट करिए, बहुत अच्छा। दादा ये बोलने
अरे इस पैनल
बोल दीजिए
दीजिए
में मैं भी मुसलमान हूँ
मुसलमान अगर आएंगे तो
क्यों?
भाई, अपने आप को क्या मुसलमान?
हिंदुओं को खतरा है। हाँ, अगर आपको
मैं हूँ मुसलमान और पसमानदा हूँ।
ये
अगर आपको इतनी नफरत है एक समुदाय
बोलिए पसमानदा के बारे में,
मुझे
से तो खुल के बोलिए।
एक पसमानदा के बारे में बोलो, एक पसमानदा के बारे में बोलो,
अमीश अमीश
आप चुप रहिए जरा, जरा उनसे
एक पसमानदा के बारे में बोलो,
नहीं, लेकिन लेकिन लेकिन
बात कर रहा हूं मैं।
अमीश
बोलो पसमानदा के
हाँ,
लेकिन लेकिन
बारे में।
ये गलत है।
उन्होंने कई मुसलमानों से तो खतरा बताया, उन्होंने बोला जातियों में बड़ा बटा हिंदू खतरे में है।
नहीं वो कह ही रहे हैं ना, कश्मीर में हो गया, यहाँ बहराइच, नहीं सुनिए, बहराइच में बहराइच में एक लड़का आप जैसे लोगों के भड़काने पे एक मुसलमान के घर पे चढ़ा और उसका झंडा उतार के भगवा लगा रहा
अमीश अमीश मुझे बोलने, अमीश
तो गोली मार देंगे क्या?
था। आप जैसे लोग भड़काते हैं, ये है
तो गोली मार देंगे, तो
क्या बोल रहे हैं आप? गोली मारी
वो लोग, ये
गोली मार देंगे, तो
है उस लड़के को?
है वो लोग।
गोली मार देंगे,
नहीं नहीं नहीं, नहीं गोली मार के नहीं
अमीश,
नहीं नहीं तो गोली मार देंगे।
मारेंगे।
ये क्या तरीका है? झंडा
गलत गलत गलत
ये
निकाला तो,
गलत गलत।
इनका चेहरा
झंडा निकाला तो गोली मार देंगे,
बहराइच के लड़के को किसने भड़काया?
देखिए, गजब,
नहीं झंडा निकाला तो गोली मार
नहीं
इससे ज्यादा
देंगे।
नहीं तो
जी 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 जी,
बढ़कर एक्सपोज नहीं हो सकते। बहुत गजब बोला इन्होंने भाई, और इसके लिए भी हिम्मत चाहिए। मैं चाहता हूं इस हिम्मत के लिए ताली बजाओ यार। कौन बोलेगा ऐसे कि उसने झंडा उतारा, हमने गोली मार दिया, बात खत्म हो गई। यही ना कहना चाह रहे हैं।
आपने भड़काया ना, आप जैसे लोगों ने भड़काया।
गजब करा, मतलब
मतलब कमाल है।
आप
अगर यहां पर कोई यहां पर
इतना बड़ा बयान देने वाला कोई विवेक
ये ये
कोई यहां पर कोई व्यक्ति
श्रीवास्तव ही हो सकता है।
ये लोग
है, वो किसी के साथ बदतमीजी करेगा तो उसको गोली दाग देंगे उसके
ये
तो किसी के घर
ऊपर।
बहुत,
में घुस जाओगे?
नहीं नहीं, कमाल
ये बात
घुसे?
तो कानून है सर,
<laughs>
हाँ,
कानून है, उसे
इससे ज्यादा बेहतर क्या होगा?
कानून है।
जान से मार देंगे
वो कानून क्यों खड़ा हुआ था जब वो लड़का किसी के घर में घुस रहा था?
सर। अब एक बार एक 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 बात बताइए,
क्या कर रहे थे वो पुलिस वाले? वो फैसिलिटेट कर रहे थे, क्योंकि ऐसे लोग और सरकार और पुलिस भड़का रही
वो कन्हैया लाल
अमीश अमीश
थी कि जाओ, ये माइनॉरिटीज का एरिया है, कोर्ट है, कचहरी है ना सर।
सर, कानून है, पुलिस है, कोर्ट है, कचहरी है। अरे जब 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 कसाब को भी अधिकार है, कसाब को भी अधिकार है कि भारत की जुडिशरी के, के तहत सजा पाने का।
वो पुलिस पुलिस उस यात्रा के साथ थी ना। गलत गलत गलत।
जिन्होंने जिन्होंने कन्हैया लाल साहू का सरतन से जुदा करा, उनको भी अधिकार है कानून के सम्मत उन पे कार्रवाई हो, तो उस पे भी उसका भी अधिकार था, उसका मरने का अधिकार नहीं था उस लड़के का।
वो कानून कहां था? अगर अगर एक रैली में अगर एक रैली में मैं किसी के घर में घुस रहा हूं और पुलिस खड़ी है, कहां थी पुलिस, क्या कर रही थी?
Okay okay okay, Vivek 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 silence, एक सेकेंड, मैं संजय गुप्ता के पास आता हूं, काफी देर से इंतजार कर रहे हैं, पेशेंटली अपनी टर्न का वेट कर रहे हैं।
पूछिए इनसे।
संजय जी, आप किसकी तरफ हैं? मैं ये सवाल इसलिए पूछ रहा हूं कि सपा, लेफ्ट, congress, कोई आपको मुख्यमंत्री पद मानने पर आपके साथ नहीं खड़ी है। मैं आपके एक गठबंधन के नेता को कोट कर रहा हूं, समाजवादी पार्टी के नेता अबू आजमी, हम सभी दो हैं, हमें छह से आठ एम एल ए और चाहिए, और जिस दिन आठ एम एल ए हो गए ना, किसी की मां ने दूध नहीं पिलाया जो मुसलमान की तरफ आंख उठाकर देख सके। सहमत है इस बयान से अबू आजमी के, सपा के?
हम इस तरह के किसी भी बयान से सहमत नहीं हैं।
पक्का?
और हम बाला साहब ठाकरे की पार्टी से हैं और बाला साहब ने हमेशा सही को सही और गलत को गलत कहा है। और सबसे पहले मैं स्वामी दीपांकर जी को नमस्कार करना चाहूँगा और उसके बाद जो शेर इन्होंने कहा था उसका जवाब देना चाहूँगा।
जी।
जली को आंख कहते हैं, बुझी को राख कहते हैं, और जो हिंदुत्व को सही से ना समझ पाए उसे ना समझ इंसान कहते हैं।
वाह,
जय श्री राम, जय श्री राम, जय जय श्री राम,
जय जय श्री राम। अरे पर ये क्यों चुप?
बदले बदले से मेरे हजूर नजर आते हैं, आपके विचार क्या हो रहे हैं?
अरे ओहो साहेब, यहाँ पर अब चुप हो गए, अब चुप हो गए, वो भी चुप हो गए, ये भी चुप हो।
इसलिए एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट अमित जी,
अरे
देखिए
एक मिनट एक
संजय गुप्ता, संजय हाँ
ये तो मेरे टीका पर सवाल खड़ा कर दिया।
है?
ये बताइए, हम लोग बोलते हैं जय सिया राम, गलत
देखिए
ओ, अब दोनों में नारे में फर्क कर रहे हैं, नारे में फर्क।
मत समझाइए, जय श्री राम नहीं, जय सिया राम।
ठीक है, एक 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 सेकंड एक सेकंड, संजय गुप्ता, संजय गुप्ता की बारी है, शिवसेना के संजय
ये वो लगाता है, ये भी नहीं पता है कि क्यों लगाते हो
सियाराम और श्री राम में।
गुप्ता की बारी है, शिवसेना के संजय गुप्ता की बारी है,
नारा, गलत शिक्षा देते हो लोगों को।
मुझे एक बात समझ में नहीं आ रही है, भले ही गठबंधन हमारा किन्हीं से भी हो, मगर हमने सही बात को सही और गलत को गलत कहा है। मैंने अभी कुछ, एक मिनट रुकिए आप, आप मृत्युंजय जी रुकिए आप।
जय सिया राम बोलिए।
उन्हें बोलने तो दे कम से कम।
नारा लगाने लगे बोल कहां रहे,
मैं देख रहा हूं कि कुछ नेता,
है
वो नारा लगाने लगे बोल कहां रहे हैं?
नारा नहीं था ये,
आप तो चीख रहे थे तो तब कहाँ बोल रहे थे आप?
हम चिढ़ रहे थे, गलत
ये क्या तरीका है?
ये उद्घोष था, ये नारा नहीं था, ये उद्घोष था।
नारा लगवा दिए आप लोग।
जय श्री राम का इसको उद्घोष कहते
उद्घोष था, उद्घोष
हाँ
हैं, ये कोई नारा नहीं है,
था।
नहीं, नारा तकबीर से इनको पूरा लगाव है ना, नारा
ये
अरे कमाल है, आपके लिए
तकबीर।
नारा नहीं था।
वो ताली बजा रहे हैं, उनके लिए आप ताली बजा रहे हैं, मामला क्या है?
देखिए हम, देखिए इस देश में अब वही पॉलिटिकल पार्टी रहेगी जो हिंदुत्व की बात करेगी, दूसरी पॉलिटिकल पार्टी इस देश में नहीं रहेगी।
लेकिन आपको
ये नहीं है, ये शिवसेना उद्धव ठाकरे का की लाइन नहीं है।
चाहे वो चाहे वो चाहे वो
शिवसेना उद्धव ठाकरे सम्मानित सम्मानित हमारे
मेरी बात को पूरा होने दीजिए सर, वरना मैं
ये
हमारे घटक दल हैं इंडिया
इनको किसी को नहीं बोलने दूंगा।
ये आप कहां
अलायंस के।
मैं बता रहा हूं
से नकली उठा कर
आप कृपा
आपको,
लाए हैं?
करके आप कृपा
नकली बोला
मेरी बात को पूरा होने दीजिए आप।
करके पर्सनल लाइन मत लीजिए।
आपको, नकली बोला है,
आप उद्धव
अजीत
नकली बोला
ठाकरे
छोड़िए आप,
नहीं असली
हमारे सम्मानित नेता हैं, ये उनकी लाइन नहीं है, ये
रुकिए अब आप एक मिनट रुकिए सर,
ठीक है, विवेक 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 अब अपनी टर्न पे बोलिए, पहली बार बोल
उनकी लाइन नहीं है।
अपनी टर्म पे बोलना आप।
रहे हैं, I think उतनी उतना सम्मान देना चाहिए व्यक्ति को।
हमने क्या सही बोला क्या नहीं।
तो मैं दे रहा हूं।
हम बाला साहब ठाकरे की पार्टी से, और बाला साहब ने हमेशा सही को सही और गलत को गलत बोला है। गठबंधन में चाहे bjp के साथ रहे चाहे congress के साथ रहे, अगर congress की कोई बात गलत थी तो congress को बोला है, और अगर bjp की कोई गलत बात थी तो bjp को बोला है। मैं किसी भी इस तरह के अबू आजमी का बयान हो, चाहे वो पप्पू यादव का बयान हो, जिस तरह से मुसलमानों की रहनुमाई कर रहे हैं, ये इस तरह से दिखाना चाह रहे हैं कि जैसे मुसलमान इस देश में बेचारे हों, ऐसा नहीं है। इस देश के अंदर कानून है मुसलमानों के लिए भी, और स्पेशल कानून है। जो लोग इनसे इनकी इनकी बातें करके अपनी चुनाव की रोटियां या सत्ता की रोटियां सेकना चाहते हैं ना, वो गलत कर रहे हैं।
लेकिन आपको, आपकी पार्टी को भी दो लोकसभा चुनाव के अंदर एक बहुत बड़ा मुस्लिम वोट मिला जिसकी वजह से आपको जीत के आए आप लोग।
देखिए ये गलत एक बात है कि हम किससे जीत के, हम हिंदुत्व की राजनीति करते रहे हैं हमेशा से, और आज हम पे ये आरोप लगाया जाए अगर हम bjp के साथ नहीं है या किसी और के साथ नहीं है तो ये आरोप हम पे लगाया जाएगा कि हमको वोट उनका नहीं मिला, हमको किसी और का मिला है।
तो ये अच्छा, आपका मुख्यमंत्री कौन होगा?
इस बात की जस्टिफिकेशन कौन करेगा?
आप, आपके आपकी नेता आपके नेता मुख्यमंत्री होंगे कि नहीं?
बिल्कुल हमारे नेता मुख्यमंत्री होंगे, क्योंकि बाला साहब का ये सपना था कि हिंदुस्तान के अंदर प्रधानमंत्री रहे bjp का और महाराष्ट्र में मुख्यमंत्री रहे शिवसेना का। ये बाला साहब का सपना था और इस सपने को पूरा करने के लिए हम जो भी करेंगे वो करेंगे।
तो क्या मतलब इनके साथ भी जा सकते हैं क्या?
हमारे लिए कोई सूते थोड़ी ना है। मोदी साहब तारीफ करते हैं, मोदी साहब तारीफ करते हैं, मोदी साहब हमारे एक पारिवारिक रिश्ते
ओ विवेक, ये क्या हो गया
ये कोई ये
रहे हैं,
है?
कोई अब आप सुन लीजिए।
हमारे एक पारिवारिक रिश्ते रहे हैं, तीस साल तक पारिवारिक रिश्ते रहे हैं हमारे।
एक सेकंड,
अगर आज हम इधर उधर हैं तो ऐसी कौन सी पॉलिटिकल पार्टी है जो सत्ता के लिए इधर से उधर नहीं गई, गठबंधन इधर से उधर नहीं गया? कौन सी पॉलिटिकल पार्टी है आप मुझे बताइए। अगर हम चले गए,
तो आप सत्ता के लिए, एक सेकंड, ये क्या हो गया भाई?
चलिए अब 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 उत्तर दीजिए।
अगर हम चले गए तो
इधर
अरे
हमने क्या गलत
देखिए श्रीमान श्रीमान जी इधर देखिए जरा,
वो उन्हें उन्हें समझ नहीं आ रहा वो किस
आप ना कम बोला कीजिए।
अरे सुनिए जरा आप।
तरफ जाएं।
अब आप शिंदे जी को एक्सेप्ट करेंगे?
एक सेकंड,
आप शिंदे को एक्सेप्ट करेंगे मुख्यमंत्री के रूप में?
नहीं करेंगे।
क्यों? वो तो कर रहे हैं, वो तो कर रहे हैं जो पड़ोस में आपके, आपको राजनीति नहीं मालूम है, आप इधर की उधर उधर की इधर कर रहे हैं।
कौन कर रहे हैं? करते रहे। वो विचार विचारिक मतभेद हो सकता है, विचारिक मतभेद हो, हम भी करेंगे।
ये कह रहे हैं कि शिंदे साहब को मुख्यमंत्री एक्सेप्ट करने के लिए तैयार है
नहीं उन्होंने नहीं बोल रहे, नहीं बोला।
हम क्यों करेंगे?
क्योंकि ये bjp के साथ जा रहे हैं।
हमने कब बोला?
पर bjp तो चाहती है उसको, bjp तो कह रही है शिंदे नहीं।
कुछ भी बोलेंगे आप, कुछ भी बोलेंगे आप, बिना बात की बातें करते हैं ये।
bjp का कहना है, सुन लीजिए, bjp का कहना है शिंदे असली शिवसेना है, बाला साहब ठाकरे का असली चेला, असली वारिस शिंदे है, उद्धव ठाकरे नहीं है।
मोदी जी क्या कहते हैं?
अब आप bjp के साथ हैं या नहीं?
मोदी जी क्या कहते हैं? मोदी जी क्या कहते हैं?
अरे छोड़ो ना मोदी को, मोदी जी को कहना होता तो आपको
मोदी जी की बताइए आप। हमारे लिए मोदी जी हैं,
अरे आप इंडिया अलायंस एक साथ हो भाई।
थोड़ी ना छोड़ते।
हमारे लिए मोदी जी हैं।
एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड,
इंडिया अलायंस एक है, इंडिया अलायंस एक है, सुन लीजिए। और उद्धव ठाकरे हमारे सम्मानित नेता है, उद्धव ठाकरे की शिवसेना सम्मानित घटक दल है और मिलकर के इंडिया अलायंस लड़ेगी।
इनके आग लग गई। अभी एक शेर सुना था इन्होंने, आग कहीं और लगी है। बात मैंने हिंदुत्व की है की है और बात इन्हें आग लगी है।
ये इनकी पर्सनल लाइन है कि ये bjp के
मैंने इन्हें
अच्छा एक सेकंड एक सेकंड,
साथ जाना चाहते हैं।
मैंने इन्हें हिंदुत्व की बात क्या बता दी, वो आग यहां से यहां चली गई।
मैं पर्सनल और प्रोफेशनल लाइन की बात कर लेता हूं। विवेक विवेक फराज किदवई, एक सेकंड, जैसे कहते हैं कि सौ बात की एक बात हो जानी चाहिए यहां पर और आर पार हो जाना चाहिए।
हाँ पूछिए जी, जी
और आर पार यह है कि आप, मैं आपसे क्लियर कट सवाल पूछता हूं और सवाल और उसी सवाल का जवाब दीजिएगा, आप लोग भी ध्यान से सुनिए और उसी का जवाब।
क्लियर पूछिए, मैं बिल्कुल क्लियर दूंगा
पहले विवेक आपसे, उद्धव ठाकरे को बतौर महाराष्ट्र के सीएम कैंडिडेट आप एक्सेप्ट करते हैं, यस और नो?
जी। क्या उद्धव क्या उद्धव ठाकरे ने यह मांग करी?
हाँ करी करी।
नहीं करी। उद्धव ठाकरे के कार्यकर्ताओं ने करी?
एक सेकंड एक सेकंड, नहीं नहीं नहीं, उनकी पार्टी है, उनकी पार्टी है, संजय राउत का बयान
उद्धव ठाकरे ने कभी नहीं बोला अभी तक।
हमारी पार्टी
है।
हाँ,
संजय गुप्ता संजय गुप्ता संजय
शुरू से इस बात की मांग कर, हमारा bjp
कार्यकर्ता,
गुप्ता,
से गठबंधन इसलिए इसलिए टूटा था।
हर पार्टी के कार्यकर्ता, नहीं नहीं मेरे को देखो, मुझे बीस सेकंड दीजिए।
एक सेकंड, संजय गुप्ता आपकी आपकी क्या डिमांड है?
मुख्यमंत्री, हमारी डिमांड तो मुख्यमंत्री है हमेशा से ही,
एक आपकी डिमांड क्या है?
हाँ ठीक है, वो कार्यकर्ता
ठीक है,
क्योंकि बाला साहब का
है,
पॉइंट पॉइंट,
सपना था।
हाँ ठीक।
अब बोलिए बोलिए बोलिए।
अब आप सुन लीजिए, अब मेरे को तो बीस सेकंड दीजिए, बीस सेकंड दीजिए।
हाँ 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 बीस सेकंड दिए।
देखिए मैं दस सेकंड में बात कर को खत्म करता हूं।
आप उद्धव ठाकरे को सीएम कैंडिडेट एक्सेप्ट करते हैं? दस सेकंड दस सेकंड।
पहली चीज, उद्धव ठाकरे का हम सम्मान करते हैं। दूसरी चीज, उद्धव ठाकरे हमारा ये मानना है, सुन ली, अरे पहले सुन लो यार, तुम जाओ bjp में जुड़ जाओ ना, अगर bjp को जुड़ना जुड़ जाओ जाकर के मेंबरशिप फॉर्म भर दो, मिस कॉल दे दो, बन जाओगे मेंबर bjp के।
तो उद्धव जी ने bjp क्यों छोड़ी? क्या सुन लो आप, बीच में बोलते हो आप। आप क्या, क्यों नहीं जुड़ेंगे हम? हमारा मन होगा तो हम जुड़ेंगे। क्यों क्यों छोड़ा था हमने bjp को, बताइए आप।
हम उद्धव ठाकरे का समर्थन करते हैं।
आपसे ज्यादा तेज बोल सकते हैं हम।
आप सुनिए पहले, हम उद्धव ठाकरे का हम उद्धव ठाकरे का सम्मान करते हैं, वो सम्मानित नेता है इंडिया अलायंस के, हम मिलकर के लड़ेंगे।
सम्मान किस तरह का करते हो आप? ये सीएम के लिए अगर आप नहीं मानते तो
पचासी पचासी सीट बांटी गई है, congress ने उद्धव ठाकरे का सम्मान रखते हुए अपनी सीटें एक सौ दस एक सौ बीस की डिमांड से कम करके पचासी पे करी हैं। हम सारे इकट्ठे हैं, इलेक्शन के बाद मुख्यमंत्री सब मिलकर बनाएंगे।
क्या मतलब नहीं मान रहे ना, खत्म बात हो गई, अब सम्मान हो रहा है।
नहीं नहीं कोई नहीं, ये किसने कहा नहीं मान रहे?
ओके ओके फराज किदवई, ओके फराज किदवई, इतनी बड़ी कहानी आपने सुनाई, जवाब यही था कि नहीं मान रहे।
नहीं नहीं सुनना तो चाहिए ना कि इंडिया अलायंस क्या है, इनकी तरह थोड़ी ना कि हम तो मोदी के साथ चल पड़ेंगे।
फराज किदवई, क्या उद्धव ठाकरे को बतौर सीएम मानते हैं आप लोग? एक सेकंड, सीएम मानते हैं,
हमारी मर्जी।
देखिए नहीं अमीश जी, मेरा सिर्फ इतना कहना है कि अभी महाराष्ट्र के इलेक्शन चल रहे हैं, इलेक्शन खत्म होने दीजिए।
बतौर सीएम कैंडिडेट मानते हैं?
उद्धव ठाकरे जी भी मुख्यमंत्री हो सकते हैं, सुप्रिया सुले जी भी मुख्यमंत्री हो
हाँ
उद्धव ठाकरे ही होंगे, चाहे कैसे भी बनेंगे।
सकती हैं और नाना पटोले जी भी मुख्यमंत्री हो सकते हैं।
बिल्कुल।
जो कोऑर्डिनेशन कमेटी तय करेगी वो मुख्यमंत्री होगा। अब दूसरी बात, अब प्लीज मुझे अनइंटरप्टेड थोड़ा सा अभी शहजाद भाई बात कर रहे थे बड़ी एकता की और सारी चीजों की।
जी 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 जी, तीस सेकंड दिए।
अमीश जी, विष्णु पुराण में एक श्लोक लिखा हुआ है स्वामी जी आपको हाथ जोड़ करके, जिसमें कहा गया है कि उत्तरम यत् समुद्र से हिमाद्रेश्चैव दक्षिणम वर्षम तद भारतम नाम भारतीय यत् संतति। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि जिसके दक्षिण में समुद्र है, जिसके उत्तर में हिमालय है, उसके बीच की धरती हमारी भारत मां है, उसमें रहने वाला हर आदमी भारतीय है। तो फिर आप अस्सी बीस का नारा क्यों देते हैं? आप क्यों कहते हैं कि बीस परसेंट मुसलमान जो है इस देश इस देश के साथ गद्दारी करता है? आप जो आप जो है हमेशा इस देश को, इस देश की संस्कृति को और इस देश के सो, सोशल सोशल फैब्रिक को तार तार करने की कोशिश
गंगा जमुनी तहजीब। ओके ओके, मैं आपको आगे मौका देता हूं, आगे मौका देता हूं शहजाद के। गंगा जमुनी तहजीब को आप, आपके नेता, आपके मुख्यमंत्री और देश के प्रधानमंत्री डैमेज कर रहे हैं।
तो इन्होंने जो अभी कोट किया,
जो अभी नहीं, जो अभी नहीं, विष्णु पुराण का श्लोक अरे भाई साहब आप हिंदुत्व के झंडा बरदार हैं, आपको नहीं पता।
जो अभी, जो अभी इतना इनको गुस्सा आ रहा है, हिंदू को धोखा कहा इनके नेता ने, रामचरितमानस को गालियां बकी तब कुछ नहीं बोला, राम मंदिर को बेकार बोला राम गोपाल यादव ने, तब नहीं बोला फराज ने कुछ। अब मेरी बात आनंद दीजिए जो उन्होंने वर्णन किया भारत माँ का, बिल्कुल सही किया।
जी।
मतलब भारत आज से नहीं,
जिसमें आप मुसलमान मानते नहीं है, जिसमें आप मुसलमान मानते नहीं
Amish ji, this is too much.
नहीं, आप अपनी बात को रखिए शहजाद, डिबेट है, बीच में कोई बोल ही लेता है।
अरे पर कितना भाई, हम दो लोग, हमें एक बार भी
ना, ना, दो लोग क्या, वो तो किसकी तरफ है?
करवा दीजिए उनसे डिबेट।
संजय गुप्ता किसकी तरफ है भाई, पता ही नहीं लग रहा।
अभी तो बीच बीच में कूद रहे थे, ये
ओके ओके शहजाद बोलिए आप, शहजाद बोलिए बोलिए।
आइए जनाब।
भारत माता का जो वर्णन इन्होंने अभी किया है, तो ये भारत माता तो हजारों वर्षों से इन्होंने स्वीकार लिया। राहुल गांधी बोलते हैं India is not a nation, India is a union of states, तो राहुल गांधी को जाकर पढ़ाओ ये बात। दूसरी बात, आज तो मुझे लगता है आपका प्रोड्यूसर बड़ा कंफ्यूज हो जाएगा अमीश जी, वर्सेस वैसे कैसे लगता है मेरे और इनके बीच में या स्वामी जी और विवेक के बीच में, आज तो वर्सेस विवेक जी और इनके बीच में लगाना पड़ेगा वो वर्सेस का मार्क। भाई बताइए कितना अजीब सिचुएशन है। फराज क्या बोलते हैं सुनिए कि महाराष्ट्र में मुख्यमंत्री जो है वो बाद में तय करेंगे, अपना सत्ताईस का अभी से तय कर लिया।
हिंदू हिंदू की बात करें ना तो वो एंटी मुस्लिम नहीं हो जाता। और सर आप कह रहे हैं कि आप सबसे बड़े हिंदू हैं, सर जय श्री राम और जय सिया राम का मतलब ही एक होता है। और सर दूसरी बात कि आप ऐसी आर जे डी, आप ऐसी पार्टी में है ही क्यों फिर? अगर आप इतने बड़े हिंदू हैं तो आप ऐसी पार्टी में है ही क्यों जो जातिवाद में बांटती है हिंदुओं को?
जी जी जी, आप ऐसी पार्टी में क्यों जी जी जी
बोला जाता है?
सर, सिया राम और श्री, सर सर जय श्री राम का मतलब भी वही और श्री का मतलब साक्षात महालक्ष्मी स्वरूपा सीता है।
सर जैसे कि ये नारा दिया गया batenge to katenge, सर काटते भी तो आप ही है ना?
जी जी जी, काट
काटते भी आप ही हैं। जैसे कि जैसे कि सर बोला, योगी आदित्यनाथ जी ने बोला गया था कि संत अगर निकले तो उसकी इज्जत की जाती है, बट मुस्लिम निकले तो उसके
मैं इसका जवाब दे दूं बेटी, thank you. हम लोग मुसलमानों का सम्मान नहीं करते तो अगर आपको
मुसलमानों से नफरत करते हैं, सही कानून है, मैं सम्मान नहीं
ठीक है, अच्छा, एक सेकंड, उनसे सवाल पूछा तो वो जवाब दे, मृत्युंजय तिवारी और वो जवाब देंगे अभी फिलहाल, एंड then स्वामी दीपांकर।
ये रिकॉर्ड है मेरा अमीश के शो में कि मैं कभी भी अपना स्टेटमेंट बिना इंटरप्शन के बोल ही नहीं सकता।
नहीं नहीं, इन्होंने कहा ना मैं मुसलमानों का सम्मान नहीं करता।
आप अपनी टर्न पे।
अच्छा, प्रॉब्लम सिर्फ इतनी है कि ये गतिरोध लगाते हैं, मेरे पास बुलडोजर है, मैं चलाऊंगा तो फिर बिल बिल आने लगेंगे।
ये बिलबिलाएंगे और यहां से भागेंगे बिलबिलाते हुए।
जय बुलडोजर,
चलिए नहीं सुनिए, जय जय
जय बुलडोजर,
अरे ये आप आप हैं संजय जी, आप किसकी तरफ है भाई?
फिर से जय बुलडोजर। देखिए देखिए जो बुलडोजर चलता है,
मैं वो कंफ्यूज हो गया है, पूरा इंडिया अलायंस कंफ्यूज है।
अरे
देखिए
मतलब ये तो मंच
ये ये व्यक्तिगत
अरे सुनिए,
तक आते आते हैं, ये इंडिया अलायंस के साथ
देखिए
अमीश भाई,
थे, मंच में ये क्या हो रहा है
अरे सुन लो भाई,
देखिए
ये
विवेक?
सुन लो सुन लो,
व्यक्तिगत शिंदे साहब के फैन है,
जो बुलडोजर चलता है वो सही बात के लिए चलता है।
अरे सुन लो सुन लो, अब सुन लीजिए।
ये गलती से उद्धव ठाकरे के ग्रुप में आ गए हैं, शिंदे साहब के फैन।
देखिए, आपको पता है उस्ताद बिस्मिल्लाह खान को भारत रत्न कब मिला?
ऑल टाइम में गया
वाजपेयी जी के जमाने में। वीर अब्दुल हामिद का सम्मान कब हुआ? मोदी जी के जमाने में। आपको पता है किस प्रकार से आज जो पसमानदा समाज जो पचासी परसेंट है उनको पहली बार चाहे टैप हो, चाहे शौचालय हो, चाहे स्वच्छ भारत के अंदर कोई काम हो, चाहे उनका पक्का आवास हो, वो सब आज मिला।
एहसान किया क्या? एहसान किया क्या?
मैं सिर्फ इतना पूछना भाई, क्या
पसमानदा मुसलमान देश का नागरिक नहीं है? क्या बात कर रहे हैं? टॉयलेट मिला, अरे टॉयलेट दिया तो क्या एहसान किया?
अमीश जी, अमीश जी
भारत के संविधान के तहत दिया आपने, क्या बात कर रहे हैं आप?
ठीक है ठीक है, ओके ओके ओके,
ये इतनी बड़, बड़ी बात करते हैं, मैं इनसे पूछना चाहता हूं, आजम खान पसमानदा है क्या? कितने पसमानदा को टिकट दिया? जरा पांच नाम गिना के दीजिए समाजवादी पार्टी ने। और देते हैं टिकट तो एक परिवार के बाहर नहीं देखा जाता इनसे। अभी भी सुन लीजिए आप कान खोलकर, जो लोकसभा की टिकट दी, तेज प्रताप यादव, akhilesh yadav, डिम्पल यादव, रामगोपाल यादव, अक्षय यादव, अंशुल यादव, ये कौन है?
ये ओबी, ये नफरत ओबीसी से।
ये पसमानदा मुसलमान है क्या? पसमानदा मुसलमानों की बात कर रहे हैं।
शहजाद पूनावाला अपने आप को पसमानदा मुसलमान बोलते हैं। आप भारतीय जनता पार्टी से एक सभासद का टिकट ले आइए, मैं जान जाऊंगा कि भारतीय जनता पार्टी बहुत बड़ी पसमानदा मुसलमानों की वो है।
चलिए, अब उन्होंने पर्सनल कमेंट किया, मुझे बोलने
ठीक है ठीक है, हाँ बिल्कुल
आप
दीजिए और बोलने
बिल्कुल ठीक है,
सभासद का टिकट लेकर के आइए।
दीजिए बिना इंटरप्शन के।
आप चाहते आप चाहते
आपको पता है गुलाम अली खटाना गुज्जर समाज से, उनको राज्यसभा भेजा हमने। बताओ तुमने किसको भेजा, बताओ तुमने किसको भेजा, अरे तुमने किसको भेजा वो तो बताओ।
एहसान किया, एहसान किया, अरे एहसान किया।
ओके। मृत्युंजय मृत्युंजय, एक बात समझ में नहीं आ रही कि नफरत कौन फैला रहा है और प्यार कौन बांट रहा है।
bjp की ये हाल क्यों हुई उत्तर प्रदेश में?
बिहार में आपका क्या हाल हुआ?
बहुत बड़े भाई, हमारा क्या हाल हुआ?
क्या हाल हुआ?
हम कितना थे?
कितने थे?
जीरो पर थे, चार पर आए।
<laughs> और, कि, और कितने पे आए?
लेकिन एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट सुनिए ना, लेकिन सबसे ज्यादा वोट राष्ट्रीय जनता दल को मिला।
और कितने पे आए? अरे कितने जीरो पर थे और कितने पे आए?
सीट नहीं नहीं सुनिए सुनिए, एक मिनट एक मिनट, हम भाई अभी देखिए, अब आप ले जा रहे हैं,
मतलब कमाल, जीरो पर थे और तीन पे आए तो आप जीत गए। और और आप कितने पे थे और कहां पर आए?
हम इकतीस थे बिहार में, मेजोरिटी में थे, इकतीस में आए।
आप ले जा रहे हैं। पहले ये उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में bjp कितना पर थी, कितना पर आ गई।
जवाब देता
भगवान राम को लेकर के सियासत कर रहे थे।
हूं।
हम कह रहे हैं अगर ये अगर जनता को पसंद होता तो हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी दस लाख वोट से जीतते, उनका मार्जिन कम नहीं होता।
अयोध्या हार गए।
अयोध्या bjp जीतती, bjp का ये हाल नहीं होता। क्यों समाजवादी पार्टी सबसे बड़ी पार्टी बनी?
अयोध्या पर
ये देखिए, ये संदेश है।
अयोध्या में bjp का हारना एक संदेश था, आपको लगता है?
देखिए, कुछ फैसले ऐसे होते हैं जो देश को ध्यान में रख करके किए जाते हैं। इसलिए अयोध्या मामला ऐसा था कि जिसमें पूरे देश के हिंदुओं ने आना था। अगर bjp ने उसमें कुछ इस तरह के फैसले किए कि जिससे कि वहां के क्षेत्र के लोगों को नुकसान हुआ, और फिर उसके बाद अखिलेश जी ने जो शायरी की, जैसे योगी जी को साइड लाइन लगाने पर एक शायरी की उन्होंने कि हजूरे वाला खामोश बैठे हैं ऐसी गम में, महफिल लूट ले गया कोई और जबकि सजाई हमने। तो उनके इस सवाल का, उनके इस जवाब का मैं इसी सवाल से दे रहा हूँ कि हजूरे वाला खामोश विपक्ष की कुर्सी पर बैठे इसी गम में कि पीएम की कुर्सी लूट ले गया कोई और जबकि अयोध्या जीती तुमने।
हमारे जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं जननायक आदरणीय akhilesh yadav जी, वो एक पीडीए की लड़ाई लड़ रहे हैं और उस पीडीए की लड़ाई में news eighteen एक बहुत प्रतिष्ठित चैनल है।
अब ये टैब दिखा रहा है, दिखाइए।
और आज, अरे सुनिए, आज टैब से टैब लड़ेगा, आज
अब ये टैब दिखा रहा है तो ठीक है, अब ये
आप ही से
टैब से टैब लड़ेगा,
टैब दिखा रहा है तो ठीक है।
अरे मृत्युंजय
अब बताओ
आज ईंट का
जी,
आप
जवाब पत्थर से
बताओ,
दिखाएंगे वो नहीं
मिलेगा।
नहीं अब
दिखाएंगे,
सुनिए
बताओ,
नहीं आप दिखाएंगे वो नहीं दिखाएंगे,
सुनिए सुनिए सुनिए,
नहीं नहीं बताओ टैब।
वो भी दिखाएंगे, हम भी लेके आते हैं।
न्यूज news eighteen ये बोलता है कि इस देश के, एक सेकंड, news eighteen ये बोलता है कि आज इस देश के बानबे परसेंट एस सी एस टी और ओ बी सी देश के गटर और सेप्टिक टैंक साफ कर रहे हैं। अमीश जी, आदरणीय akhilesh yadav जी दलितों और ओ बी सी के साथ ये नहीं होने देंगे। दलित और ओ बी सी इस देश का वाइस चांसलर बनेगा, दलित और ओ बी सी इस देश का प्रोफेसर बनेगा, दलित और ओ बी सी इस देश के हाईकोर्ट का जज बनेगा। आप दलित और ओ बी सी गटर नहीं साफ करेगा, अब दलित और ओ बी सी गटर नहीं साफ करेगा।
ओके ओके, शहजाद शहजाद शहजाद, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, शहजाद शहजाद पूनावाला शहजाद पूनावाला शहजाद पूनावाला शहजाद पूनावाला, आप और then Mrityunjay.
यह आदरणीय akhilesh yadav जी का पीडीए की क्रांति है।
इन्होंने कहा दलित ओ बी सी का व्यक्ति जो है वो इस चांसलर बनेगा, फलाना बनेगा, सब कुछ बनेगा। हमने तो देश का प्रधानमंत्री इस देश का ओ बी सी बनाया है।
फर्जी फर्जी फर्जी।
अरे भाई फिर से बीच में, this is really unfair. पर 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 इनको पूछिए कि इनकी पार्टी में akhilesh yadav की पार्टी के बाहर कौन सा दलित या ओ बी सी राष्ट्र अध्यक्ष बनेगा, पूछिए इनसे, नहीं कोई बनेगा।
अरे हमने हमने जनरल सीट से, हमने अयोध्या की जनरल
देख भाई क्या तरीका है,
चलिए
सीट से
he is the most
आप दोनों बता दीजिए,
हमने, अब मैं जवाब दे रहा
indiscipline.
आपकी आपकी
हूं, अरे सर
हमको लगा अनुराग भदौरिया है या
पार्टी में, एक सेकंड एक
मैं जवाब दे रहा हूं
अनुराग
सेकंड, आखिरी राउंड है
आपको,
भदौरिया से गया गुजरा है भाई।
आखिरी राउंड है, आपकी पार्टी में तेजस्वी यादव के बाहर कोई सीएम हो सकता है क्या?
मैं जवाब दे रहा हूं।
देखिए ये लोकतंत्र है, लोकतंत्र में जनता जनता मालिक है।
हाँ,
इसमें कौन सा हम इसमें सर्टिफिकेट दे दें कि वो नहीं बनेगा, ये कैसे सर्टिफिकेट दे देंगे
राबड़ी राबड़ी जी चुन
तेजस्वी यादव
भाई?
के आई थी क्या?
तेजस्वी
हम कब
लालू जी जेल गए तो राबड़ी को बनाया था।
यादव के बाहर, जी जी
विधायक दल के नेता ने चुना, विधायक दल के नेता ने, विधायक दल के ने, विधायक दल के नेता चुनी गई, राबड़ी देवी जी सीएम बनी, इसके लिए bjp
राबड़ी जी राबड़ी जी चुन के आई थी, राबड़ी जी चुन के आई थी क्या? रा... वाह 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 वाह,
नहीं, मैं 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 कह रहा हूं मैं कह रहा हूं तेजस्वी यादव अगर बाई चांस आपको बड़ा मैंडेट मिलता है बिहार के अंदर, तो क्या यादव परिवार से बाहर का भी कोई व्यक्ति सीएम हो सकता है?
सर्टिफिकेट देगी। ये विधायक एकदम कोई भी हो सकता है, विधायक दल के नेता जो चुने जाएंगे वो सीएम बनेंगे।
मृत्युंजय तिवारी सीएम हो सकता है? पक्का? आप आप आपके यहां भी ऐसा हो सकता है कि akhilesh yadav ही है?
देखिए, हमारे यहाँ जब राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय akhilesh yadav जी प्रधानमंत्री बन जाएंगे तो मुख्यमंत्री कोई भी हो सकता है, दलित से भी, ओ बी सी से भी, और और डिंपल यादव जी भी हो सकती हैं, और कोई भी हो सकता है।
<laughs> चलिए ओके,
ये देखिए परिवार तक ही इनकी दौड़ है कि अखिलेश जाएंगे तो डिंपल आएगी, अरविंद जाएंगे तो सुनीता आएगी, लालू जाएंगे तो राबड़ी जाएंगी, स्टालिन
इनके पास परिवार ही नहीं है, इनके पास
वो कह रहा है आपके पास
जाएगा तो रिंकू।
परिवार ही नहीं है, इनके पास
परिवार ही नहीं है, आपके पास परिवार ही नहीं है।
हाँ एक सेकंड एक सेकंड
हमारा पूरा
एक
एक सेकंड एक
परिवार है, पूरा देश
सेकंड एक सेकंड,
एक सेकंड एक
परिवार है,
परिवार नहीं है।
सेकंड एक सेकंड।
ओके,
इनके पास परिवार ही नहीं है।
इनके इन्होंने सही कहा कि इनके पास परिवार है, हम देश को परिवार मानते हैं, हम देश को परिवार मानते हैं या परिवार को देश मानते हैं।
ये हिंदू मुसलमान करेंगे, इसी से परेशान है ये हिंदू मुसलमान।
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम लोगों को यहां पर जुड़ने के लिए। तो आज के इस खास कार्यक्रम में इतना ही। उम्मीद है ये कार्यक्रम आपको पसंद आया होगा। आप सबको मेरा नमस्कार। फिलहाल आज के एडिशन में इतना ही, धन्यवाद।